नमस्कार दोस्तों, HELPFUL चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है कि धन, जी हाँ दोस्तों, आपके पास मनी जो पैसा है वो किस महादशा में आएगा, वर्तमान समय आपका कैसा जाएगा, अच्छा या बुरा, और पैसे की जो आर्थिक समस्या है वो कब दूर होगी, आज की वीडियो में जानेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल के नीचे एक रेड बटन होगी, क्लिक कर दीजिए, बगल में रिंग बेल होगी, प्रेस कर दीजिए, नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। समस्या वो मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पर, डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। लोशो की क्लासेस स्टार्ट है, वैदिक के लाल किताब, टैरो, पामस्ट्री, वास्तु, मैच के प्रेडिक्शन क्लासेस स्टार्ट से नोट्स भी उपलब्ध हैं। चलते हैं टॉपिक की तरफ कि धन किस महादशा में आएगा। दोस्तों आपको करना क्या है कि आप अपनी जन्म कुंडली देख लीजिएगा, उसमें आप जहाँ पे मैंने ये दो नंबर लिखा है, ये कुंडली का द्वितीय भाव होता है, इसमें एक से लेके बारह नंबर तक के कोई भी राशि अंक लिखा होगा, ठीक है। इसी प्रकार जहाँ पे मैंने पाँच नंबर लिखा है, ये कुंडली का पांचवा भाव है, इसमें भी आपकी कुंडली में एक से लेके बारह नंबर तक का कोई भी राशि अंक लिखा होगा। और जहाँ पे मैंने छः नंबर लिखा है वो भी कुंडली में एक से लेके बारह नंबर तक <coughs> लिखा होगा। फिर नवा, जहाँ नौ नंबर लिखा है, यहाँ पे भी आपकी कुंडली में एक से लेके नौ बारह नंबर तक के कोई भी राशि अंक लिखा होगा। जहाँ पे मैंने दस नंबर लिखा है, ये कुंडली का दसवां घर है, यहाँ पे भी एक से लेके बारह नंबर तक का कोई भी राशि नंबर लिखा होगा। जहाँ पे मैंने ग्यारह नंबर लिखा है, यहाँ पे भी आपकी कुंडली में एक से लेके बारह नंबर तक की राशि का अंक लगा होगा, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है कि आपको देखना है कि आपकी मक्के, जैसे कि आपको पता करना है कि आपको धन की समस्या काफ़ी चल रही है, या आपको सोचते हैं कि आपके पास धन काफ़ी अच्छा कब आएगा या फिर धन की स्थिति कैसे ठीक होगी, तो आपको ये देखना है कि कुंडली का जो सेकंड हाउस है, जहाँ पे मैंने दो नंबर लिखा है, यहाँ पे भी एक से लेके बारह नंबर तक की राशियों का अंक होगा। आपको सिर्फ ये देखना है कि जो महादशा चल रही है उस महादशा में, यानी कि जो आपकी महादशा चल रही है उसमें कुंडली का सेकंड हाउस का स्वामी का गोचर कब आ रहा है। तो इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे। यहाँ पे कुंडली में द्वितीय भाव में वृषभ राशि लिखी, इसका स्वामी होता है शुक्र। आपकी गुरु की महादशा चल रही है। अब आपको देखना है कि शुक्र ग्रह जो होता है वो आपकी जो गुरु की महादशा जो चल रही है उसमें जो अंतर्दशा चल रही है उसमें शुक्र का कब प्रत्यांतर आएगा, या फिर शुक्र का गोचर गुरु की महादशा में यानी कि गुरु ग्रह पे कब गोचर करेगा, तो उसमें यह आपको आ सकता है, ठीक है। दूसरा ये चीज़ देख सकते हो कि जो गुरु ग्रह जो महादशा चल रही है या फिर जो महादशा में अंतर्दशा चल रही है वो सेकंड हाउस में कब गोचर करेगा, ये इस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हैं। इसी प्रकार कुंडली का पांचवा भाव का जो स्वामी हो या छठे भाव का या नौवें या दसवें या ग्यारहवें भाव का जो स्वामी है वो आपकी जो वर्तमान महादशा चल रही है उसके गोचर में कब वो करेगा उस ग्रह का स्वामी, या फिर जो महादशा चल रही है उन पर अंतर्दशा चल रही है वो कब गोचर करेगा। आपको ये भी देखना है कि अगर आपकी कुंडली का second house, sixth house, ninth house, tenth house, eleventh house का स्वामी राहु, केतु या शनि भी बनता है या उसका नक्षत्र स्वामी बनता है, तो वो अगर उनकी अंतर्दशा, प्रत्यांतर दशा या फिर उन ग्रहों का गोचर इन घरों पे या आपके महादशा पे या लग्न पे आएगा तो आपको पैसा आएगा। तो इस तरीके से आप लोग जान सकते हैं कि किस महादशा में धन का आगमन आपका सुचारू रूप से होगा। तो ये अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सपोर्ट करें। तो समस्या हो मेल कर देगा nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद दोस्तों चैनल को देखने के।